Hello students, यहाँ पे बिहार स्टेट की 85% स्टेट कोटा काउंसलिंग के रिगार्डिंग काफी अच्छी अपडेट हैं, काफी सारे स्टुरेंट के लिए यह काफी गुड निउज है अगर बात करें कि आपकी काउंसलिंग के लिए रिजिस्टेशन 24th of the November को यहाँ पे खत्म हो गए थे, लेकिन जो स्टुरेंट से यहाँ पे रिजिस्टेशन नहीं कर पाए, यहाँ पे चॉइस फिलिंग नहीं कर पाए, उन सब को यहाँ पे बापस मौका दिया गया है एक revised time table या फिर revised schedule की बात का है, तो वो यहाँ पे release किया जा चुका है, उसको में आपको अगर आप जाएं बिहार की जो वैपसाइट है, counselling की, उस पे अगर आप विजिट करेंगे तो आपको 27th of the November को यह official notice है यहाँ पे देखी जाएगा, जिस notice में अगर आप बात करें, आप point number 2 में अगर आप देखें, तो revise seat matrix के आधर पर online counseling की जितने भी students वे eligible हैं, जो की 24th of the November तक online counseling के लिए registration और choice पिलिंग नहीं कर पाये थे, ऐसे students की registration और choice पिलिंग का दुबारा मौका यहाँ पे दिया गया है, बो students जिन्होंने 24th of the November तक registration, choice पिलिंग सब कुछ कर ली है वो अपनी passwords के साथ login करके, अगर choice में वापस कोई changes करना चाहते हैं, तो वो choice में कोई भी changes यहाँ पे कर सकते हैं, आप लोगों को अगर मैं revise schedule की बात करूं, तो revise schedule आपका जो seat matrix है, वो 28th of the November को publish किया जाएगा, जो online registration है, वो choice filling for seat allotment आपकी 29th of the November को start होगी, last date आपकी 1st of the December है, 1st round का जो आपका provisional allotment result है, वो आपका 4th of the December को यहाँ पर publish किया जाएगा, अगर आप seat of gradation पर डालना चाहते हैं, अगर आप कुछ भी करना चाहते हैं, तो आप slot book करना चाहते हैं, document verification के लिए, तो 4th December से लेके 8th December तक का आपको यहाँ पर time है, document verification और admission के लिए आपक 5th of the December से लेके 9th of the December तक का time दिया गया है, then आपकी round 2 का जो फिर से schedule यहाँ पर पूरा दे दिया गया है, आप वहाँ पर भी उसको देख सकते हैं, second thing, round 2 provisional seat allotment result publication date आपकी 14th of the December है, अब यहाँ पर मैं आपसे बात करूँ कि round 2 के लिए आपको fresh registration की कोई भी यहाँ पर date न choice filling, one time है, इसलिए अगर आप round 1 में registration नहीं करते हैं, आप choice filling नहीं करते हैं, तो फिर आप दुबारा registration और choice filling नहीं कर पाएंगे, इसलिए round 2 की कोई separately registration नहीं होंगे, ध्यान से इस notification को पढ़ लिजेगा, जो भी students registration करना चाहें, चाहे round 1 हो, चाहे round 2 हो, जितने भी round हो, उनके अगर आप registration करना चाहें, तो आपको अभी registration करना पढ़ेगा, अभी आपको choice filling करनी होगी, बाद में आपको मौका नहीं दिया जाएगा, तो आप इस चीज़ को जरू देखें, thank you